आपने दाउद इब्राहिम और दूसरे माफिया डॉन के बारे में तो सुना होगा लेकिन क्या आप इतिहास के सबसे बड़े ड्रग्स माफिया पाबलो एसकोबार के बारे में जानते हैं। कोलंबिया में एक दिसंबर 1949 में पैदा हुआ पाबलो इतना बड़ा डॉन था कि एक वक्त दुनिया के असी प्रा तिशत से ज़्यादा ड्रग्स कारोबार पर उसका कबजा हुआ करता था। वो न सिर्फ माफिया था बलकि अपने चैरिटी के कामों की वजह से कोलंबिया मे रॉबिन हुट के नाम से भी मशहुर था। जानिये पाबलो से जुड़ी पांच मशहुर कहानियां। पाबलो एसकोबार एक वक्त पर दुनिया का सबसे अमीर आग्मी भी माना जाता था। उसकी एक हफ़ते की कमाई 280 करोड रुपे से भी ज्यादा थी। पाबलो को पैसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था इसलिए उसने लेजर जैट ही खरीद लिया था। बताया जाता है कि एक बार पुलिस से बचने के लिए पाबलो पुलिस से बचने के लिए परिवार समेत किसी थंडी जगह चुप नोटों को बांधकर रखने के लिए उसने हजारों की हत्या की और करवाय भी. एक अनुमान के मुताबिक पाबलो ने 4000 सेकंड ज्यादा लोगों की हत्या कराई थी. इन में से 400 जज़ और 1000 सेकंड ज्यादा पुलिस वाले थे. इन में बड़ी संखया में पत्रकार और सरकारी अफसर भी शामिल थे। पाबलो इतना कमाता था कि उसे कमाए गए नोटों को बांध कर रखने के लिए हर महीने रबर बैंट पर करीब देर लाख रुपे खर्च करने पड़ते थे। एक वक्त पर उसकी संपत्ती बढ़कर 30 बिलियन डॉलर हो गई थी। पाबलो को सबसे ज पाबलो को रॉबिन हुद्धी कहा था। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कॉमेंट और शेयर कीजिए। ऐसी ही और रोचक ख़बरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यू।